नमस्कार दोस्तों, स्टॉक स्पेसिफिक एनालिसिस में बात करेंगे एक कंपनी का, रामा स्टील का, क्योंकि रामा स्टील्स का अभी रिजल्ट देखने को नहीं आया अभी तक, तो हमने सोचा क्यों नहीं इसके ऊपर थोड़ा सा स्टडी करते हैं, रिजल्ट के बाद का क्या रिएक्शंस हो सकता है। आ, क्योंकि इसका रिजल्ट के पार्ट पर देखूँ तो दिसंबर तक का रिजल्ट अपडेटेड है। इसका इसका जो टर्नओवर बेसिस रहा है वो काफ़ी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग पोजीशंस में रहा है, इसीलिए हमने सोचा क्यों नहीं आपके साथ ये स्टडी करें। रामा स्टील्स जो कि एक मैन्युफैक्चरर है जो स्टील्स पाइप बनाने में, और कहती है establish the all level of the market, local market, government procurement and the exports, इन सभी चीज़ों में इनके पास ऑथेंटिकेटेड है चीज़ें, और पाइप्स बनाती है कंपनियों, साथ में और भी कुछ कुछ काम करती है। हम जानते हैं स्टॉक मार्केट में रिएक्शंस के प्रति, स्टॉक मार्केट में रिएक्शंस में देखें तो इसका स्टॉक्स आज थोड़े सा गिरावट में दर्ज किया, डेढ़ परसेंट के आसपास गिरा। स्टॉक्स बहुत हाईली स्टॉक नहीं है, छोटा सा पैनिक स्टॉक है जिसको पैनिक स्टॉक कहते हैं। दस पंद्रह रुपये का ट्रेड होने वाला स्टॉक साढ़े तेरह रुपये पे बंद हुआ। नियरली इसकी बावन वीक की हाई की बात करें तो सोलह सौ सोलह रुपये सत्रह रुपये तक गया था, और बावन वीक की लो की बात करें तो दस रुपये पे अटका था। नियरली अबाउट सात रुपये के आसपास का टोटल गैप रहा है पिछले एक साल के दौरान में। तो ये जो गैप रहा है वो किस लेवल से गैप रहा है हम इसको भी जानने के प्रयास करते हैं। फेस वैल्यू एक रुपये का है स्टॉक्स का, और कंपनी क्या करती है, आयरन एंड स्टील प्रोडक्ट के में काम करती है, और ये बी एस ई में स्मॉल कैप में आती है, स्मॉल कैप की कंपनी है। एक साल की डेटा बेसिस में लगती है स्टॉक ने बैक टू बैक कितनी बार इसमें चढ़ाई और कहते हैं मार्केट में बुल हुआ और बेरिंग का भी मोड हुआ। इसमें जो number of volume of trade है वो काफ़ी वॉल्यूम्स में होता है, क्योंकि पेनी छोटा सा स्टॉक है, करीब चार लाख पाँच लाख, जहाँ पे पेनी ज़्यादा हुआ तो करीब करीब एक करोड़ के आसपास रहता है, एक करोड़ तीस लाख के आसपास वॉल्यूम चला जाता है इसका स्टॉक्स का। तो इसका मतलब डिमांड जैसे बढ़ेगी जिसका स्टॉक में वैसे ही पैनिक आना स्वाभाविक है। तो एक पाँच दिन के चार्ट देखो तो पाँच दिन के चार्ट में अभी चढ़ा था, लेकिन थोड़ा सा इसमें अभी भी डाउन साइड देखने को मिली है। एक महीने के चार्ट में जो गिरी थी वो दोबारा चढ़ गई स्टॉक्स। तीन महीने के चार्ट में इसमें कई बार देखने को मिलती है गिरावट चढ़ावट, लेकिन ये ओवरऑल देखने में मिलती है। एक महीने तक में डेटा के बेसिस पे थोड़ा सा झुका हुआ स्टॉक्स है। तीन महीने के डेटा बेसिस में लगता है जो स्टॉक्स ने थोड़ा सा परफॉर्मेंस किया और एक साल में परफॉर्मेंस का लेवल कुछ ज़्यादा हद तक किया, और जिसका एक लाइन निकल के आती है जिसको कहते हैं ना, हम कई बार इसको एक लाइन खींच के देखें इसको एक सिंपल तरीके से, जहाँ से ये स्टॉक्स चालू होती है तो उस लेवल से निकल के आएगी कितना के इसका वैल्यूएशंस निकल के आती है। यदि मैं यहाँ से इस वॉल्यूम को आ, सीधे डायरेक्शन से लेते चलूँ तो ये शायद लगेगा जो कहाँ पे जाके अटकती है, आ, तो उसको देखूँ ये अटकती है यहाँ पे, अब इस वैल्यू की बात करें तो निकल के आते तेरह फरवरी की वैल्यू को अभी इसने दोबारा डाउन साइड देखने को मिला इस स्टॉक्स में। तो अभी क्या रिएक्शंस है जिसको इस जब भी इस तरह के सिंबल्स होते हैं तो अक्सर ये देखा जाता है जो स्टॉक्स में थोड़ी सी और हल्की फुल्की गिरावट होने की चांस बढ़ती है, लेकिन वैसे भी वो वी शेप में आगे की मूवमेंट करती है स्टॉक्स। जानते हैं इसमें क्या है और बाकी फंडामेंटल्स की चीज़ें, क्योंकि फंडामेंटल्स किस तरह से स्ट्रॉन्ग पोजीशन में। यहाँ पे कंपनी ने अनाउंसमेंट किया था बाईस तारीख को कि फंड रेज करेगी, और नियरली में बात करूँ यहाँ पे देखते हुए आपके सामने नियरली उन्होंने कंपनी ने अपनी बोर्ड मीटिंग में अप्रूवल किया है जो इनको पाँच सौ करोड़ के नियरली अबाउट फंड की ज़रूरत है। और देखने में आती है जो बोर्ड ने एग्रीगेट अमाउंट से जो पाँच सौ crore in the way of the further public issue के थ्रू जुटाने की प्लान चल रही है, जो कि उनतीस मई दो हज़ार चौबीस को ये फिर दोबारा जो ई वोटिंग पीरियड होगा उसके बेसिस पे इसको डिसाइड होगा जो कंपनी कितने फंड की रिक्वायरमेंट निकल के आती है। दूसरी चीज़ देखें उसका फंडामेंटल्स क्या पोजीशंस स्ट्रॉन्ग नहीं है या हैं, तो कॉर्पोरेट एक्शन के हिसाब से देखें तो कंपनी डिविडेंड पेइंग कम कंपनी है, बोनस भी देती है इसको, और company back to back bonus देती है। अभी दो शेयर के बदले एक शेयर दिया था अभी चौबीस मार्च के अंदर, तो इसका मतलब ये है जो कंपनी ने परफॉर्मेंस लेवल काफ़ी अच्छा किया है। और उससे पहले कंपनी ने अपने शेयर को स्प्लिट किया था दो हज़ार बाईस में, तो ये ये इसकी अच्छी पोजीशन है क्योंकि बैक टू बैक ये हर साल में कंपनी बोनस देती है। पिछले साल चार के बदले एक दिया था, इस साल दो के बदले एक दिया, तो काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस रहा। डिविडेंड नहीं भी देगा तो क्या चलेगा। रिजल्ट की बात की बात करूं तो अभी दिसंबर तक का जो रिजल्ट निकल के आया है एक सौ पचपन करोड़ का था टोटल। इसके स्टैंड लोन की बात करें तो केवल केवल इस कंपनी की बात कर रहा हूँ स्टैंड लोन में जो कि लिस्टेड है। बेसिकली ये लिस्टेड कंपनी है और इसकी ये, ये बाकी कंपनी की कुछ सब्सिडरी का होल्डिंग कंपनी होता है, इसलिए इसको जब भी हम स्टडी करते हैं तो ये स्टैंड लोन के साथ साथ कंसोलिडेटेड डेटा भी देखते हैं कि कंसोलिडेटेड डेटा के बेसिस पे क्या परफॉर्मेंस लेवल निकल के कंपनी का क्या नुकसान और क्या फायदा निकल के आती है। तो रेवेन्यू के मॉडल में दो सौ ग्यारह करोड़ का रेवेन्यू इंक्रीज करता है और मार्च में जिस रफ्तार से बढ़ा है उस रफ्तार से देखने से लगता है जो मार्च में इसका नियरली तीन सौ करीब नियरली दो सौ पचहत्तर और तीन सौ के आसपास की एक्सपेक्टेशंस देखने को मिलती है, जिस हिसाब से इसका परसेंटेज गेन करती है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो करीब चार करोड़ और पाँच करोड़ सत्तर लाख के आसपास आती है। नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो two point four seven five से इंक्रीज करके टू पॉइंट सिक्स सेवन के आसपास जाती है और अगले वाले आने में से कम से कम तीन परसेंट के आसपास निकल के आया नेट प्रॉफिट मार्जिन, तो थोड़ा सा बेटर होगा क्योंकि यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन इसका पुअर ही कह सकते हैं, पुअर पुअर टू पुअर ही देखने को मिलती है।
इसको क्वार्टरली बेसिस का रिजल्ट को देखें तो कंसोलिडेटेड के हिसाब से देखें तो इस कंपनी का परफॉर्मेंस लेवल जो रहा है वो दिन बाय दिन थोड़ा सा इंक्रीज किया, लेकिन कई बार कुछ पीरियड के अंदर इसकी डाउनसाइड देखने को मिली है। जैसे इसको कंपेयर करें पिछले पीरियड दिसंबर से, तो दिसंबर में इसकी डेटा तीन सौ पचास करोड़ के आसपास निकला था कंसोलिडेटेड डेटा के बेसिस पे, लेकिन यहाँ पे ओनली ऑन दो सौ बासठ करोड़ के निकल के आती है। आ, साथ में देखें इसको आ, जो टोटल प्रॉफिट ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो वो भी जो अभी पिछले मार्च दिसंबर की बात कर लें, पिछले दिसंबर तो थोड़ा सा कम था, लेकिन इस बार थोड़ा सा इंक्रीज किया। लेकिन दिसंबर वाले में तो मार्च टू मार्च का देखेंगे, यहाँ पे नेट प्रॉफिट मार्जिन जो है वो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी काफ़ी कम है, नेट प्रॉफिट मार्जिन भी काफ़ी कम है कंपनी का। Company two point three percent के आसपास ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे काम करती है। इनका फंडामेंटल में थोड़ा सा ऐसा आर ओ ई के बेसिस पे लगती है, कंपनी का परफॉर्मेंस उस लेवल पे नहीं जाती है। शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर के पास करीब सत्तावन परसेंट की होल्डिंग और पब्लिक के पास करीब तैंतालीस परसेंट की होल्डिंग। तैंतालीस परसेंट में कौन से बड़े बिग बुल हैं तो उसमें देखा तो प्रमोटर के पास तो ऑलरेडी छप्पन परसेंट के आसपास मार्च तक की होल्डिंग है, उसमें थोड़ा सा बिकवाली किया है। एफ आई कोई भी नहीं है। डी आई की बात करूं तो डी आई भी कुछ भी नहीं है, डी आई जो था वो बेच के निकल चुका है। सबके सब जो बर्डन पड़ी है वो पब्लिक के पास बर्डन है, और पब्लिक वाले बर्डन में देखें तो टीम तरुण धीर जिसके पास पहले हुआ होता था अब के पास नहीं है। एविएटर ग्लोबल इन्वेस्टमेंट फंड है जिनके पास तीन परसेंट से ज़्यादा की होल्डिंग है, और कुछ और नाम निकल के आता है जो कि एक मधुकर सेठ है जिनके पास कुछ वन परसेंट के आसपास होल्डिंग है। The great international Tuskers fund जिनके पास टू परसेंट की होल्डिंग है। रेस्ट देखें तो इनके पास ऐसा कोई बड़ा नाम निकल के नहीं आता, और ये जो नाम है ये बेसिकली जाना चाहिए कि पब्लिक में नहीं, ये जाना चाहिए डी आई के अंदर, लेकिन यहाँ पे शिफ्ट कर दिया है इसको पब्लिक के अंदर। तो इस कंपनी में जो ओवरऑल शेयर देखें आम आम इन्वेस्टर जिनके पास एक परसेंट से कम की होल्डिंग है वो काफ़ी ज़्यादा है। और नियरली यदि इसको देखें तो दो तीन एक चार दो छः सात साढ़े सात परसेंट के आसपास इनकी खुद की है, और बाकी छत्तीस परसेंट के आसपास की जो है वो आम पब्लिक में इनके पास शेयर्स हैं। अब क्या कहते हैं शेयर का रिएक्शन वो जाने तो शेयर का रिएक्शन में ये निकल के आती है। स्टॉक पिछले पाँच साल में तो काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस किया, क्योंकि आज से पाँच साल पहले का जो क्लोजिंग रेट था उसके बेसिस पे देखें तो कंपनी ने उस क्लोजिंग प्राइस से करंट क्लोजिंग प्राइस में करीब नौ करीब बारह रुपये का डिफरेंस किया है, और परसेंटेज के देखें तो नौ सौ सात परसेंट का जंप किया। तीन साल में ग्यारह सौ पचास परसेंट जंप करता है, दो साल में एक सौ साठ परसेंट जंप करता है, एक साल में थोड़ा सा कम जंप करता है, करीब अट्ठाईस परसेंट जंप करता है, लेकिन ओवरऑल ये जंप का सिलसिला छूटता नहीं है। एक साल में अट्ठाईस परसेंट, छः महीने में करीब इक्कीस परसेंट, यहाँ पे छः महीने में थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस किया है।
अभी देखिए तीन महीने के डेटाबेस में तो तीन महीने के डेटाबेस निगेटिव है, एक में एक सब एक महीने के डेटा डेटाबेस निगेटिव के रिएक्शंस में है, क्योंकि ये डेट टू डेट के बीच का जो कैलकुलेशन है उसके बेसिस में निगेटिव है। ओवरऑल देखेंगे तो स्टॉक्स में गेन होती है, क्योंकि ये जो परसेंटेज है वो सेम पिछले पीरियड का होता है, जो कि आज से तीन महीने पहले जो क्लोजिंग था उसके हिसाब से कैलकुलेट किया जाता है। यदि उस टाइम पे मार्केट चढ़ा हुआ है, आज का मार्केट गिर गया तो फिर वो निगेटिव होगा। पिछली बार वो मार्केट गिरी हुई थी, आज वो मार्केट चढ़ गया तो ऑब्वियसली इसके परसेंटेज चेंज हो जाती है। तो ऑब्वियसली दो सप्ताह में देखो तो दस परसेंट ज़्यादा इंक्रीज किया है, एक सप्ताह में देखो तो पाँच परसेंट भी ज़्यादा इंक्रीज कर चुका है। तो ये थोड़ी सी इसके रहा हमने हिस्टोरिकल डेटाबेस। इस डेटाबेस पर ट्रेंडिंग की बात करें तो ट्रेंडिंग क्या निकलती है, इस डेटाबेस में केवल एक महीने की ट्रेंडिंग की बात करें तो ट्रेंडिंग में हम यदि फिफ्टी डे को मार्क करें तो फिफ्टी डे से ऊपर का काम कर रहा है, दो हंड्रेड डे में काफ़ी ऊपर का काम कर रहा है। तो यहाँ पे दोनों तरफ से पॉजिटिव थिंकिंग दिखती है मार्केट में, लेकिन आगे का रिएक्शन पॉजिटिव है नहीं है दोस्तों कोई रिकमेंडेशन एडवाइस नहीं है, क्योंकि पैसा आपका है, पैसा पैसा पे आपका ही राइट है और आपकी रिस्क है। दोस्तों कोई भी एडवाइजरी नहीं होता हमारे तरफ से, कंप्लीटली लर्निंग पर्पज़ के लिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलेगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने जो सपोर्ट देखा था टेक्निकल के हिसाब से उसमें ये दिख, दिखती थी स्टॉक में थोड़ी सी गिरावट हो सकती है, इस तरह जो कि सिंबल्स इस तरह से दर्शाते हैं जहाँ पे थोड़ी सी हल्की फुल्की गिरावट देखने को मिली है। Thank you so much for joining here. यदि वीडियो अच्छा लगा तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलेगा, क्योंकि आपके सब्सक्राइब होने से मोटिवेशन और इंक्रीज करती है और उसके बेसिस पे हम ट्राई करते हैं जो बे टू ज़्यादा से ज़्यादा और भी क्लैरिटी के साथ कुछ क्लैरिटी के साथ स्टॉक स्पेसिफिक एनालिसिस बस वाले पार्ट को ही आपके साथ लेके आऊँ। Thank you so much for joining here.